देशी नहीं दुनिया भर में नया किर्टिमान स्थापित किया। मनोहलार ये दावा करते नहीं ठकते कि उनकी सरकार ने पिछले आठ सालों में हर वर्ग के स्वास्ते की चिंता की और इसके लिए कई जरूरी कदम उठाए गए। चाहे चिराग योजना से करे परिवार को लाप पहुचाना हो, सरकारी अस्पतालों में बेहतर सुविधा मुहया करवानी हो या फिर प्राइवेट अस्पतालों की मनमानी पर रोक लगानी हो। हर्याना सरकार के हर कदम बिना किसी भेदभाव के आवाम के हित में उठते रही हैं। लेकिन आज हम बात आयरुवेद चिकितसा पद्धती की करेंगे। सरकार का ये दावा है कि प्रदेश में इसे बढ़ावा देने कुले कर कई योजनाय चलाए जा रही है। ताकि आप लोगों को सस्ते और बेहतर इलाज की सुविधा मिल सके। मुखे मंत्री मनोहलाल ने अपने कारेकाल के करीब 8 सालों में हर मंच से ये दावा किया कि उनकी सरकार आप लोगों की सरकार है। और यही वज़ा है कि मनोहलाल कारेकाल में सभी योजनाय आम लोगों को ध्यान में रखकर शुरू की जाती है। करीब 5000 साल पुरानी आयुश पद्धती को लेकर भी सरकार का यही दावा है। मुख्यमंती मनोहलाल इस बात पर जोर दे रखे हैं कि आयुवेद पद्धती की शुरुआत से आम लोगों को सस्ती और बेहतर स्वास्ते सुविधा मिल सके। कम खर्चे में अधिक लाग की तरफ सरकार अगरसर है। अब ऐसे में प्रदेश वास्तियों के लिए तमाम मनोहर योजनाय चलाई जा रही है जिसका फायदा जनजन को मिल सके। ऐसे में सरकार की और से कौन-कौन से जरूरी कदम उठाए गए और इसका आवाम को कितना लाब पहुँच रहा है। हमारे इस रिपोर्ट में देखिए। आयुर्वेद हमें हजारों सालों से स्वस्त जीवन का मार्ग दिखा रहा है। प्राचीन भारत में आयुर्वेद को लोगों के उपचार और स्वस्त जीवन शली व्यतीत करने का सरवोत्तम तरीकों में से एक माना जाता था। अच्छे स्वास्थे को बनाई रखने के मात्व के कारण हमने आधुनिक विश्व में भी आयुर्वेद के सिध्धानतों और आवधारनाओं का उप्योग करना नहीं छोड़ा। ये है आयुर्वेद का मात्वा। आयुर्वेद एक प्राचीन चिकित्सा विज्ञान है जो कम से कम 5000 सालों से भारत में प्रचले थे। ये शब्द संस्कृत के शब्द अयुर्व, जीवन, और वेद, यानी ज्ञान से आया है। आयूरवेद या आयूरवेदिक चिकित्सा को कई सदियों पहले ही वेदों और पुराणों में प्रलेखित किया गया था ये बात और है कि आयूरवेद सालों से विकसित हुआ है और अब योग सहित अन्य पारम पर एक प्रथाओं के साथ एक इक्रित है इस करम में आयूरवेद को बढ़वा देने के लिए सरकार सही कदम उठा रही है जिस से आम जनमानस को इसका लाभ मिल सके मुख्यमंतरी मनोहर लाल का यूही नहीं आयूरवेद के प्रती इतना जुकाफ हुआ अपनी ही एक समस्या का जिक्र करते हुए मुख्यमंतरी मनोहर लाल ने बताया कि 38 साल पहले व्यखुद एक परेशानी लेकर विश्व विख्यात आयूरवेद के ग्याता पदमश्री पदमभूशन से सम्मानित वैदे देवेंदर त्रिवणा के पास गए थे और इस कारिक्रम में उनसे मिलना किसी बड़े संयोग से कम नहीं जिश्यो ख्यात आदनी और वैदे देवेदर त्रिवणा जी जो पदमश्री और पदमभूशन से सम्मानित हैं आज इनके साथ मैं याद करना चाहूंगा आदनीय स्वर्गियर वैद ब्रस्पति देव जी वह उत्तिर गुना जी को इनके पुझी पिता जी थे मेरा उनसे बहुत प्लाना समझ रहा उन्जी सो चुड़ासी पिचासी से लगवग अड़तीस वाश्पहले मैं मैं भी एक इलाज के लिए रोगी बनकर उनके पास गया था और मुझे याद है कि जो मुझे एक फ़री समस्या हुई थी पूरू ने ठीक कर दी थी निजामो दिन के पीछे एक वैदी की दुकान मुझे किसके बता है बहुत प्रसीद हुए दे और जो हां गया तो मुझे उप्ता लगा कि मैं तो सब्सक्राइब करते हैं कि इतना बड़ा नाम था उनका वैजी से जब पिछली बार मिलना हुआ रोतक में तो किसी एक कारकम की तरका वही मैंने का ठीक है मैं जूरूर आओंगा लेकिन उस समय में वहां रोतक में रहता हो ना तब नहीं हो पाया फिर कभी किसी आउसर पर आएंगे और जैसे इस कारकम का निमत्र मुझे मिला मैं को उसमें को यती शुक्ती नहीं मेरे कहने में जो मनें वैद देवंदर द्रुगुणा जी का नाम पढ़ा मैंने का अफसर है मेरा पर देश के अंदर इस योजना का लाभ जन जन तक पहुँचाने का मनुहर काम किया गया है हर्याना के मुख्यमंत्री मनुहर लाल ने इस बात पर जोर दिया कि देश में आयूर्वेद को बढ़ावा देने में हर्याना प्रदेश का एहम योगदान रहेगा प्रदेश की मनुहर सरकार ने आयरुवेद को बढ़ावा देने के उद्देश से प्रदेश की राजधानी चंडीगण में तीन दिवसी आयरुवेद पर्व का शुभारम किया चंडीगड के श्रीधनवंतरी आयरुवेदिक कॉलेज और हॉस्पिटल में तीन दिन आयरुवेद पर्देश भर से आई आयरुवेद के विद्वान महमन्थन करेंगे इन तीनों दिन के आयरुवेद केम्प में आम जनता के लिए फ्री एंट्री की भी विवस्था की गई है इस मौके पर मुख्यमंतरी मनुहर लाल ने आयरुवेद की तारीफ करते हुए कहा कि आयरुवेद को बढ़ावा देने में हर्याना एहम योगदान निभा रहा है मनोहर एलान करते हुए मुख्यमंत्री ने कहा कि हर्याना सरकार जल्द ही सूबे के कई जिलों में आयरुवेट की कॉलिज खोलने की तैयारी कर रही है मुख्यमंत्री मनुहरलाल ने बताया कि जो हमारा कुरुक्षेत्र में श्रिक्रिष्णा आयरुवेद कॉलेज है उसे विश्व विद्याले का रूप देने का काम किया गया है जिसके लिए 100 एकर जमीन एलोट की गई है जिससे परेश की जनता को उचित लाभ मिल सके कि यह एक आयरुवेद कॉलेज कॉलेज कि इदना अबना संस्थान चंडिगड में इसका नाम ने सोना नहीं था आज आख एक देखा है तो वास्ताम एक विलेक्षन एक एक संस्थान आपने कणा किया हुआ हर मेरी कुशी तब और बढ़ देए कि जब इस द्रमंत्री करना है या जो इसकी अफिलेशन है वो श्री कृष्णा आयरुवेद विश्वेद जाले कुशेद्र के साथ है इससे मेरी और कुश्वेद है हमारे बीच में वैदराकेश श्रमा जी जो प्रेजिनेंट है अखिर वहरतिया रुवेद मासा मिलर्ड के भी देश्वर में आय आगे बढ़ाया जाए इस परकार का काम है आप कर रहे हैं बहुत सराहनी काम है आयरुवेद जितना ये पीछे चला गया था लेकिन पिछले आठ दस वर्षों में एक बहुत तेज गती से आगे बढ़ रहा है उसमें वैदराकेश श्रमा जी का योगदान हई है तिके दृ शिशादर्शन देश के प्लारमंद्री शीने तर गोवरी जी का है कि हमको वापिस आयरुवेद पर जाना चाहिए बैक टूबेसिक्स एक बहुत बड़ा विशह है वेशिक्स में आयरुवेद का बहुत बड़ा स्थान इस देश में रहा है हम उस पर जाए बहुत बढ़े के प्रथम नागरिक यहां के मेर भाई श्रीय रोग गुपता जी चंडीगड का भी मेर पास पार्टी का काम रहा है तो छोटी आईयों में ही है अनुपता जी थे जड़ो साथ चलना शुरूर किया था है कि पिता जी को भी हम लोग साथ मिलके चलते थे तो आज ये मेर हैं अबड़ी खुशी की बाता है और ऐसे ही चंडीगड के हमारे मेर कुछ वर्ष पहले इदो दुर बटक रहे थे हमने कर ठीक रास्ते पर आजाओ तो ये ठीक रास्ते पर चंडीगड के मेर बने और बहुत बड़ी शक्षिया प्रदम नागरिक है मेर में हर काम में का सयोग रहता है इनको भी हाँ आज उपस्तित देख करके मन पसंदूबार है कि डॉक्टर नेश मित्तल जी नमंत्री अजुचिफ साइटी चंडीगड के आप सेक्टरी है कि निश्यद्रूप से यहां आयरुएट को आगे बढ़ा रहे हैं तो यह भी बहुत से योग पाइट अच्छा विश्य है वैद अनिल भरत्वाट जी ओपस्तित अन्य सभी मज्जा सीद सर्जिन रंदर सामने बैठे हुए आयरुएट के पुरुधा इस कॉलेज के चात् कि अधिन बंदर पत्रकार चायकर में तो सुनतर अशर ही जैसा मने बताया कि आयरुएट इस देश में एक समय था पीछे जाता जारा और इस आयरुएट में क्योंकि जो आयरुएट का त्याता आयरुएट का प्रोदा उसको वैदे नाम से बुलाते हैं जैसा वैजी ने कह मेरे मन में भी आता है कि आज हमारे नौजवान पढ़ाई करते समय अपने आपको वैद कहने से तुड़ा दूरी बना कर रखते हैं डॉक्टर कहा रहा है तुमको अच्छा लगता है लिकिन मैं देखी ये परंपरा इस देश की प्लाचीन परंपरा हर प्रकार के वैद्य सब्सक्राइब करते हैं और देश के दर दो चीज़ें कि जिकित्सा थी अशिक्षा थी हर किसी वैक्ति को बिना किसी पैसे के उप्लब दूती थी समाज में एक ऐसा काम माना जाता था कि इससे बड़ावर खोणने का काम कोई है यह सकता किसी के शरी中共 स्वास्ति को ठीक कर देना पिसे अशिक्षिक और कि शाक्षित को शीख्षिक कर लिगा लेकिन समय बिता चला गया पास्षब पाहती होती चली घई और पैसे का रोल बहुत बढ़ा होके है फिर हर चीज पैसे से इसके तुना की जाने लगी वरकि समाज में पी इक मानजता घर कर गई कि जो पैसा देकर के लिए जाए वो अच्छा है जो नुफत में मिले उसका कोई मेहत्व नहीं है एक मानजता कर दे उसमें से कहीं कहीं यह हैं पर छुप होय тобro के में एच्छी है तो थोड़ा जैले लगए गदाने में चिक्षा सें जड़ने लगों थो-कड़े आ़िए सब्सक्ना नि सब्सक्राने मरे जड़न का प्राइवली उन्हिस्टी इस जने लग एक दशकू है पैसे केन सब्सक्राइब कि बीच में से रास्ता निकाला कि इस शिफ्ट हो गए तो इसका समनों एक पर फिर विप्ति तुरुना करेगा कि मुझे आयोध का लाग ज़्यादा है या अज आज वाजी सब्की पानिता है कि कुछ दूम मेडिशन में और श्री में आज तक मुत नहीं है आज विए श्री ने श्रले की चक्सा में हो सकता है हम प्राचीर विथी को कि बहुत स्वस्टिकेट हो गया इस बडल हो गया बहुत विजिटलाइशन हो गया और अब तो उस प्रकार का श्रीकित सारा हाई नी कीरफ़ड करने का तो सिधा सिधा वो बिना अंदर कुछ डाले ह लेजर सिभी तो उसमें ठीक है अलोपेथी बहुत आगे हैं लेकिन पॉश्री में और पॉश्री में अलोपेथी का तो दूश प्रभाव हो गया है साइट अफेप्स बहुत है आएरवेदी में कुछ नहीं है कोई पी प्रकार की वाश्री आप जाएंगे तो इलाज में ज पर लेजिए और यह बहुत बड़ी चीज़ है अपर ना एलोपेथी देखते हैं एक चीज़ कराते हैं कुछ दिन तक शायद उसका रहत मिलती है साइड में कुछ साइड एफेट करते हैं दूसरी बीबारी शुरू हो जाती है और एक समय असाथ तक शरीक के तरह हालत अभी और उसके इंदर आगे बढ़ना है उनको अच्छे बाइस जासरों की बाद आपने करते हैं अभी और उसके इंदर आगे बढ़ना है उनको सब्सक्राइब करते हैं कि कोई है को एक अच्छा बढ़ना है कि कम से कम आपके लवर का या कोई भी जिसको आप सुझाएगे उसको जुरूर मालों करें इसी प्रकार के इंदर सरकार ने बहुत मेहतित जरा चुरू किया है जैसा गोईल साब को जानकारी है पंशकुला में एक एक एनाई एक रास्ती आइवर संस्थान नेशनल इस्टिट ऑफ इसके स्ताफना की जा रहे हैं दो सो सब्सक्राइब की लागत से बढ़ा नेशनल इसको एंज के बावर कह सकते हैं उस लवल का एक संस्थान बनाया जा रहा है कि हमने गाव गाव में आयों कैसे जाए उसके लिए कुछे शुजना में हर गाव में पहले दो एकड़कार एक पार अव्याम शाला यह बनाई जाए लगबख साड़े साथ सो गाव में यह बन चुके हैं उसी के साथ एक वेलनेस सेंटर आयो एक आयूस का कहना चाहिए आय और भी विधिया अईयोपे साथ आजाती है यूगा भी आ गया यूनानी भी आ गया सित्था भी आ गया खुछ विद्धाय लेकर वहां एक वेलनेस सेंटर हो अईयोपेथ के भी हैं लेकिन वहां बहुत सीवित महत्रा में यह सारी विधिया लागू की जाती है यह जिसको आयूश्के मातिम बनाएंगे तो सब विधियोवाला गुरू सब्सक्राइब योगा योगा को दुनिया में स्थान दिना लगा देलाने वाले ब्रहार मत्री जी 21 यूग को अंतरास्ती योग दिवस कमी सोचा नहीं था इस योग को सारी दुनिया अपना लेगी सारी दुन सब्सक्राइब जिनोंने योग घरगर में पहुचा दिया है और अच्छी कथा खानिया सुना करें रास्तवत्ति की किसे सुना कर उन्होंने में निकाल दियो तो यह कांवत गाव गाव में पहुचाने के लिए हमने पार्क का मुजाम शाला में एक योग के लिए एक स्था जैसे डाइटी शर्ण आहार विश्य शर्ण इसको भी बठाएंगे चाहे उन्हीं लोगों को योग सायक योग शिक्षा के उन्हीं को ट्रेनिक देंगे क्या खाना क्या नहीं खाना अपने शरीर के तासीर के साब से आयू के साब से खोड़न शर्ण के बैए वुक्ता जहा एक तो जाम पते हैं हमारे और अशदीव ही आहार है है वह अजय मिलें पांब है कि आपको दाल खानी है कि आपको फ़ल खाएंगे रूटी गानी तो पर श्राजी के खानी है आज ये बहुत से यानि हेल्थ पॉशिस्टों गुएने इन चीज़ों को फोलो करते हैं इसको इसके उपर चलने की कुशिश करते हैं मुख्यमंत्री मनोहरलाल ने आयूरवेद शब्द पर जोर देते हुए कहा कि नाम से ही पता चलता है कि ये आयू बढ़ाने की विद्या है आने वाला कल आयूरवेद का ही है केंद्र सरकार की आयुश्मान योजना का भी जिक्र करते हुए मुख्यमंत्री मनोहरलाल ने प्रधान मंत्री मोधी का धनेवाद किया जिसमें पात्र लोगों को स्वास्त सेवाएं उपलब्ध करवाई जा रही है इस योजना के तहट गरीब परिवारों को पांच लाख रुपे तक फ्री में इलाज का लाब दिया जा रहा है जिसका हर्याना प्रदेश वासियों को भी मनोहर फाइदा मिल रहा है हर्याना के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने प्रदेश में आयरुवेद को बढ़ाए जाने की तमाम योजनाओं की जानकारी दी साथ ही इसे उपयोग में लाए जाने का सबसे बड़ा फाइदा ये है कि इसमें खर्च कम है और लाभ ज्यादा है अबने सभी जिलों में पंच कर्म केंद्र ये इस्ताकत किये हैं हमने इसमें जिसमें से देवर खना चज्जह में बड़ बड़ा सनाथ पर योग और प्राकरते प्रिकेशा इसका केंद्र कोला एं तो यह सारे प्रोग्राम श्लीर चल वह इसमें इस विदा को इसमें आगे बठा सकें और इन में सम्में प्रतिया भी शुन करते हैं आज योग शिक्षा योग सारे आयरोगत के डॉक्टर्स इनको मागे बठा रहे हैं बरके हमारा तो कहना है कि नीचे के काई आए प्राइमरी हर्ट सेंटर्स उनमें तो अधिकांश जिजा पर आयरोगत के ही बठाइब ले रहे हैं इस तोलेजिमें जाए वह सुनातक है या जानातक वोकर है इन सब का भुश्य बहुत अच्छा है बहुत अच्छा बहुत है आप नों का कि आप एक बार आगे बढ़ेंगे आगे आने वाला कल वो आयरोगत का ही है आवेद के नाते से पंप लिए वएधित की आयंव घी घीर खैयू होता है होता हैсон हूं होता है यह बढ़ती आप आयरोवेदर तो आय बढ़ाने का वेद हैं और अगर है तो यह सब चीजे हैं आप हमने तक लिफ दौना ज्याजिब कर दूदीश gampi demons सब्सक्राइब हो गया उसको इराज की दूरुत है गरीब आती का खर्चा इतना ज्यादा हो जाता कि कई वा तुछ का घर कुजड़ जाता है करदे हो जाते हैं चोटे नोटा समान घर में हूँ बेच देता है करदा ले लेता है पांच लात रुपया हर गरी परिवार के परिवार थोड़ा इससे उपर अर्था उन्होंने दसजार के महिने वाले आंदत को इसमें कवर किया उसमें सर्थारी भारत सर्थार के साड़े पंद्रा लग परिवार ते हर्याना में हमने उनको बढ़ा करके कर दिया साड़े तेरा लाग परिवार और वोड़ी उसका खर्च हर्याना सब्सक्राइब करें फिर कुछ लोग काया कि नहीं और बढ़ना चाहिए आगे और बना दी इसमें प्रीमियम लेती हैं कंपनियां इराज करिए लग बग तीन अजार रुपया पर हैंड़का कि अधिया तरह यहां 37-37 लाग परिवार इस योजना में कर दो नहीं कवर हो गया हैं मोर्दन 50 परसंट 54 परसंट है अमरी 70 लाग परिवारों की संख्या है तो उसमें 37 लाग परिवार इसमें होने दोड़र इंगे किसी को स्वास्ति नात्रे घर से पैसा कम से तुम 5 लाग इसका नाम देवने चिराई योजना रखाए एक यूजना में बनाई है कि हर स्वस्त व्यक्ति का भी साल में डेड़ साल में एक वार उसके सारे जो शारे पिजिकल टेस्ट है मेडिकल टेस्ट सब कराते ही जाके एपने लेब ने जब भी कोई डॉक्टर के करने पर को आख मैक्सिमुन दो साल में जितनी पार लोस की डर आयेगी तो दो साल बात भी आयेगी इनके सब के टेस्ट फ्री अपकॉस्ट यह में करांगी निरोगी हर्याणा इसका नाम देखा कि रोग्स प्राणा में हुआ तो पता लगना चाहिए तो अगर यह पर पता नहीं लगा ला अर्णीन विपन जाती है वहारा नहीं पता लग जाती है पहुत से बच्छों को चुट-चुटी निकल के आरे हैं जिसमें प्राणा नहीं परताल जाती है तो यह कांद यह ने जोने सब्सक्राइब कर दिया है अब लगभग इसमें चार प्राइबेट इस संस्थाय बहुत काम करती है और जो प्राइबेट हॉस्पिटल है उनको भी अपैनल करके और इस विशेकों आगे बढ़ाएंगे मेरा तो आज मुख्यूरूप से इतना ही कहना है कि हमारी जो विधी है इस विधी को आगे बढ़ाने के लिए हर्याण सरकार बहुत कुछ कर रही है लेकिन आप जो के इस पॉले के चाहे चाहे हैं चाहिया का हमारा जो पढ़ाने वाले शिक्षक हैं वैते हैं वो सभी विधाव में अच्छे सुझाव दे सकते कि और अच्छा प्यात किया जा सकता है आयरोथ के नाते आप जो सुझाव देंगे उसको लागू करें उसको लागू करें एक एक ग्लैश एक संगर्श थोड़ा एलोपेथी को अभी चलता है अभी एलोपेथी ने आयरोथ को दबा के रखा हुआ है अब हम आने माले बहुशे में जिसा मैं अपने वैट जी से बात कर रहा था वैद राकेश श्माजी से तो एक ऐसा एडवांस कोर्स जिसमें एलोपेथी भी हो और आयरोथ भी हो एक मिला जुला का एडवांस को इसकी डिग्री है यह हम कॉलिजिज में दे सकें तब जाकर कि समस्याइब हो जाए उसको समझें जो अच्छा है उसको आ समस्थान की स्थाहपना 270 करोड की लागत से की जा रही है साथी हर गाओं में दो एकड़ का पार्क और व्यायामशाला बनाए जाने का काम भी तेजी से चल रहा है जिन में लगभग साथिस साथ लाक गाओं में पार्क और व्यायामशालाएं बनाए जा चुकी है और लगातार मनोहरी ओजनाओं के साथ प्रदेश को समारने का काम किया जा रहा है ताकि प्रदेश में हर किसी को रोग से निजात मिल सके तो आपने देखा कि आरवेद पद्धती को बढ़ावा देने को लेकर हर्याना की मनोहर सरकार की ओर से कितने कारगर कदम उठाये जा रही है जिसका आज हर वर्ग के लोगों को लाब मिल रहा है प्रदेश वासियों के स्वास्ति के प्रती संजीदा मनोहर सरकार हरोज इसक्षेतर में नया काम कर रही है ताकि लोगों को कम खर्चे में बेहतर से बेहतर इलाज मिल सके आज हर्याना सरकार की ओर से चलाई जा रही योजनाओ नीतियों का लाब हर वर्ग को भरपूर मिल रहा है और यही वज़ा है कि मुख्यमंत्री मनोहलाल अब तक प्रदेश के सबसे लोग प्रिये मुख्यमंत्री साबित हो रखे हैं तो इसी के साथ दीची एजासत कल फिर मिलेंगे इसी विकास्चिल हध्याना में इसी समय किसी नई मनोहल विकास्चिल नीतियों के साथ नमस्का